नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैं अभिषेक कर्ण आप सभी का एक बार फिर से कॉन्सेप्ट टाइम के इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अपने अपने घरों पर बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे और दुरुस्त होंगे। दोस्तों पहले तो आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएँ। जैसा कि आप सभी को पता है कि आज होली है, तो सबसे पहले होली की हार्दिक शुभकामनाएँ। और आज जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे उसको टॉपिक कहना बेहतर नहीं है, क्योंकि वो हमारे कल्चर का पार्ट है, हमारी संस्कृति का पार्ट है। और प्रत्येक नागरिक का ये दायित्व तो होता है कि वो अपने संस्कृति को अपने से छोटों को स्थानांतरित करे या ट्रांसफ़र करे। तो इसी क्रम में मैं भी एक प्रयास कर रहा हूँ और मैं आज बात करूँगा होली पे। और होली पे होली पे बात करने का मतलब ये है कि होली क्या है, क्यों मनाया जाता है, इन सारी चीज़ों को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपने घर के जो भी छोटे बच्चे हैं उनको अवश्य दिखाएँ, ताकि वो ये तो सेलिब्रेट करते हैं कि होली है या कोई अन्य त्यौहार है, लेकिन शायद उनको पता नहीं होता है कि ये त्यौहार क्यों मनाया जा रहा है, जबकि पता होना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। वही पुराना पैटर्न, होली है और होली पे हमने इसको 9 से 10 सब टॉपिक्स में डिवाइड किया है और एक एक को क्रम से हम आराम से बिल्कुल बेसिक से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें कि होली क्या होती है, तो चलिए देख लेते हैं कि आखिर ये होली है क्या। सबसे पहली बात कि होली वसंत ऋतु में मनाई जाती है। वसंत ऋतु का मतलब क्या होता है, और एक चीज़ और पहले बता दे रहा हूँ कि इस टॉपिक में मैं इंग्लिश के वर्ड्स का यूज़ करने से थोड़ा सा बचूंगा। इस टॉपिक को मैंने पूरा हिंदी में मैं कवर करूँगा। कारण ये है ताकि हर व्यक्ति को ये बात समझ में आ सके, जो भी इस वीडियो को देखे वो आराम से इसकी भाषा को समझ सके। तो चलिए, लिखा है कि होली क्या है, तो होली वसंत ऋतु में मनाया जाता है। अब ये वसंत ऋतु क्या होती है? वसंत ऋतु भारत में जो ऋतुओं के प्रकार हैं उसमें से एक प्रमुख ऋतु होती है। और जैसे आपको पता होगा कि होली जब मनाई जाती है तो ठंडक कम हो रही होती है और गर्मी धीरे-धीरे प्रारंभ हो जाती है। तो वसंत ऋतु इस बात का सूचक है कि घर गर्मी अब प्रारंभ हो रही है और ठंडक कम हो चुकी है। तो अब अगर इसको हम थोड़ा सा जलवायु विज्ञान से जोड़ें या सूर्यतप से जोड़ें तो हम इसको ऐसे बता सकते हैं, अगर इसमें थोड़ा सा हम ज्योग्राफी जोड़ें कि जब सूर्य मकर रेखा पर, सॉरी, जब सूर्य विषुवत रेखा पर इक्वेटर पर आता है तो उस समय क्या होगा, उस समय उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा, वसंत ऋतु होगी और दक्षिणी गोलार्ध में शरद ऋतु होगी। तो इस समय लगभग ये हो गया है कि सूर्य जो है मार्च में ये एक ऐसी रेखा जो पृथ्वी को, ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटती है, उसको इक्वेटर या विषुवत रेखा बोलते हैं।
विषुवत रेखा बोलते हैं। और इसका मतलब है कि सूर्य अब विषुवत रेखा पर आ गया और धीरे धीरे अब ये कर्क रेखा पर आएगा और कर्क रेखा पर ही भारत स्थित है। तो इसका मतलब है कि अगर सूर्य विषुवत रेखा से कर्क रेखा की ओर आ रहा है तो इसका तात्पर्य क्या हुआ कि धीरे धीरे गर्मी बढ़ेगी। और मैंने बताया क्या वसंत ऋतु का मतलब एक ऐसी ऋतु जिसमें ठंडक धीरे धीरे कम हो रही हो और गर्मी उसके बाद धीरे धीरे बढ़े। कारण यह है कि विषुवत मार्च में जो सूर्य होता है वो विषुवत वृत्त के ऊपर होता है, लेकिन मार्च से जून के मध्य में ये विषुवत वृत्त से कर्क रेखा की तरफ आता है। तो पहली बात की वसंत ऋतु में मनाई जाती है। दूसरी बात कि होली फाल्गुन मास या फागुन मास की पूर्णिमा में मनाई जाती है। अब ये फागुन मास क्या होता है? हिंदू पंचांग के अनुसार, हिंदू महीना महीना जो होते हैं, मास जो होते हैं, उनके अनुसार फाल्गुन या फागुन जो होता है ये अंतिम महीना होता है। क्या होता है? फागुन हिंदू कैलेंडर या पंचांग के अनुसार वर्ष का अंतिम महीना होता है और इसी में, इसी की पूर्णिमा में होली मनाई जाती है। पूर्णिमा क्या होती है? पूर्णिमा का मतलब होता है पूर्ण चांद की रात्रि, जिस रात्रि जिसमें चांद पूरा दिखता है, उसको क्या बोलते हैं? उसको पूर्णिमा बोलते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि होली फागुन मास की पूर्णिमा में मनाई जाती है। और उसके बाद एक चीज़ और याद रखिएगा कि होली का मुख्यतः जो प्रारंभ होता है वो बसंत पंचमी के दिन से ही हो जाता है। बसंत पंचमी जब हम सरस्वती पूजा प्रारंभ करते हैं तो होली जो है बसंत पंचमी से ही प्रारंभ हो जाती है और पहली बार जो गुलाल उड़ाया जाता है वो बसंत पंचमी में उड़ाया जाता है और तब से प्रारंभ हो जाता है और ये रंग या गुलाल का जो खेल होता है ये होली तक चलता है। तो ये समझ लीजिए कि होली जो मुख्य रूप से इसका प्रारंभ माना जाता है वो बसंत पंचमी से ही माना जाता है। क्यों? क्योंकि बसंत पंचमी से ही पहली बार गुलाल उड़ाया जाता है और उसके बाद धीरे-धीरे होली तक और होली के कुछ दिन बाद तक रंग खेला जाता है। अब होली में एक पुरानी परंपरा है, इसका विशेष महत्व है। ये परंपरा क्या है? आम्र मंजरी और चंदन का विशेष महत्व है। क्यों? क्योंकि आम्र मंजरी का मतलब होता है आम की बौर, क्योंकि इस सीज़न में या इस मौसम में आप देखते हो गांव में जितनी भी आम की बागें होंगी वहाँ पर आम के पेड़ में बौर आने लगी ही। तो होली में क्या होता है, उस आम की बौर को चंदन के साथ मिलाकर खाया जाता है, जिसका अपना एक विशेष महत्व है। तो ये हमने पूरा समझ लिया कि होली वसंत ऋतु में मनाई जाती है, फागुन मास की पूर्णिमा में मनाई जाती है, बसंत पंचमी से ही होली आरंभ हो जाती है, पहली बार गुलाल उड़ा दिया जाता है। उसके बाद होली में जो विशेष महत्व है आम के बौर और चंदन को मिलाकर खाने का, तो ये भी एक परंपरा रही है। नेक्स्ट स्लाइड लेते हैं।
अब हम देखेंगे कि आखिर होली, ये तो हमने समझ लिया क्या है, रंगों का त्यौहार है, सबको पता होता है, लेकिन होली क्यों मनाई जाती है? अगर हम ऐतिहासिक ग्रंथों की बात करें या कुछ भी हम ऐसी बात करें जिससे हमें होली के प्रमाण मिलते हैं, तो दो तीन चीज़ें हम कह सकते हैं कि होली को मनाए जाने के कई कारण हैं या कई कथाएँ प्रचलित हैं, पौराणिक कथाएँ प्रचलित हैं, जिनको समझना ज़रूरी है। मैंने तीन कथाएँ जो प्रमुख कथाएँ हैं उनको लिखा है, जिसमें पहली कथा है भक्त प्रहलाद की कथा। तो चलिए समझते हैं। आपने सुना होगा कि बहुत ही प्राचीन काल में एक राजा होता था हिरण्यकशिपु या कश्यप। तो हिरण्यकश्यप बहुत मतलब तपस्या करता है और उसको शक्ति अर्जित हो जाती है और वो बहुत शक्तिशाली हो जाता है। तो धीरे-धीरे जो व्यक्ति शक्तिशाली होता है उसमें अहम भी आ जाता है और उसे भी अहम हो गया कि मैं ही भगवान हूँ। इसी क्रम में उसने क्या किया, उसने अपने राज्य में ईश्वर की पूजा पाठ पर प्रतिबंध लगा दिया। लेकिन उसका एक पुत्र था उस राक्षस का, हिरण्यकशिपु या हिरण्यकश्यप का, जिसका नाम था प्रहलाद, और वो ईश्वर का परम भक्त था। इसलिए हिरण्यकश्यप ने अपने पुत्र को बहुत सारे दंड दिए ताकि वो ईश्वर की भक्ति छोड़ दे, लेकिन अंततः वह विफल रहा और प्रहलाद ने ईश्वर की भक्ति नहीं छोड़ी। इसी हिरण्यकश्यप की एक बहन थी जिसका नाम था होलिका, और होलिका को एक वरदान प्राप्त था कि वो अग्नि में भस्म नहीं हो सकती है। इसलिए हिरण्यकशिपु ने या हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन होलिका से कहा कि वह प्रहलाद को गोद में लेकर आग में बैठ जाए और प्रहलाद को भस्म कर दे, क्योंकि हिरण्यकश्यप को पता था कि होलिका जो उसकी बहन है उसको वरदान प्राप्त है कि वो भस्म नहीं होगी। तो होलिका अपने भाई की आज्ञा मानते हुए अपने भतीजे को लेकर आग में बैठ जाती है। अब होता क्या है कि होलिका जिसको वरदान प्राप्त था कि वो भस्म नहीं होगी, वही भस्म हो जाती है और प्रहलाद बच जाता है। तो इसी विशेष अवसर के को मतलब हम लोग सेलिब्रेट करते हैं होली के रूप में। अभी यहाँ पर अगर हम व्यापक तौर पर देखें तो होलिका और प्रहलाद का जो मामला है, इसमें जो प्रहलाद है वो आनंद का प्रतीक है या अच्छाई का प्रतीक है, और होलिका जो है बैर, उत्पीड़न या बुराई का प्रतीक है। तो होली को हम अच्छाई मतलब बुराई पर अच्छाई के जीत के रूप में भी सेलिब्रेट करते हैं। ये एक पहली कथा हो गई पौराणिक कथा जिसके अनुसार होली क्यों मनाई जाती है हमने समझा। दूसरी कथा पर आए जो भारत के कई स्थानों पर प्रचलित है, शिव की बारात की कथा। लोग कहा, इस कथा के अनुसार ये कहा जाता है कि लोग होली इसलिए मनाते हैं क्योंकि लोग जो हैं वो रंग लगाकर नाच गाकर शिव के गणों का वेश धारण करते हैं। अब शिव के गण क्या थे ये समझिए। गण जिनका आपने नाम सुना होगा, भैरव, वीरभद्र, या आप कह लो एक और थे नंदी। तो ये गण क्या होते थे?
ऐसा माना जाता है या ऐसा माना जाता था कि जो शिव भगवान थे, उनके जो मित्र थे और उनकी जो रक्षा करते थे या रखवारे थे, उनको बोलते थे गण। अब इन गणों का कुछ ऐसा मामला था कि ऐसा माना जाता था कि ये गण इस लोक के नहीं है, ये किसी दूसरी दुनिया से आए हैं। क्यों? क्योंकि इनकी जो भाषा थी वो शिव भगवान महाकाल या महादेव के अतिरिक्त और कोई नहीं समझ पाता था। तो ऐसा माना जाता है, ऐसी परंपरा रही कि जब शिव भगवान की बारात निकली थी तो ये जो गण थे या शिव भगवान के जो रखवाले या रक्षक या मित्र थे, ये नाच गाकर जा रहे थे। तो उसी को कॉपी करने का प्रयास किया जाता है कि शिव की बारात में उनके गणों ने, उनके मित्रों ने, उनके रक्षकों ने काफ़ी उत्साह मनाया था, खेल कूद किया था, नाच गाना किया था। तो लोग आपस में रंग लगाकर, नाच गाकर शिव के गणों की तरह इसको सेलिब्रेट करते हैं, इसलिए होली मनाई जाती है। तो ये एक दूसरी पौराणिक कथा हो गई जिसमें शिव जी की बारात या महादेव की बारात का जिक्र होता है। तीसरी जो कथा है वो श्री कृष्ण द्वारा पूतना राक्षसी का वध है। एक कथा यह भी प्रचलित है कि श्री कृष्ण द्वारा पूतना राक्षसी का वध किया गया था और इस वध से क्या हुआ कि जो भी ग्वाले और जो भी उनके मित्र थे, या हम कहें कि जो भी उनके जो भी दोस्त थे, चाहे वो ग्वाले रहे हों या गोपियाँ रही हों या उनके कुछ कोई भी रहे हों, उन्होंने पूतना राक्षसी के वध को सेलिब्रेट किया था। कैसे? रंग लगाकर और उछल कूद कर। इसीलिए होली मनाई जाती है। क्यों? क्योंकि इस दिन श्री कृष्ण द्वारा पूतना राक्षसी का वध किया था। इसके अतिरिक्त भी बहुत सारी पौराणिक कथा, कथाएँ क्षेत्रीय आधार पर प्रचलित हैं, लेकिन जो मुख्य तीन हैं वो हमने देखी। पहली भक्त प्रहलाद की कथा जो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है, और उसके बाद यह फेमस है शिव की बारात की कथा कि कैसे उनके गण जो थे, नंदी थे, वीरभद्र थे, भैरव, वो उनकी बारात में नाच गा रहे थे, तो उन्हीं को कॉपी किया जाता है होली के अवसर पर। और श्री कृष्ण द्वारा पूतना राक्षसी का वध किया गया था, इसी खुशी में गोपियों ने और ग्वालों ने सेलिब्रेट किया था और उसी के लिए वर्तमान में होली मनाई जाती है। तो ये हमने समझा कि होली क्यों मनाई जाती है, और उम्मीद कर रहा हूँ कि शायद मैं आपको समझा पाने में सक्षम हुआ होऊंगा कि होली क्यों मनाई जाती है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड ले लेते हैं। अब सबसे बड़ी बात यह है कि क्या हमारे पास कुछ ऐसे प्राचीन ग्रंथ हैं जो हमारे लिए एक स्रोत का काम करते हैं कि होली बहुत पहले से मनाई जा रही है। तो जी हाँ, बिल्कुल ऐसे हमारे पास ग्रंथ उपलब्ध हैं जो हमें ये प्रमाण देते हैं कि होली प्राचीन काल से भारत में मनाई जा रही है, बहुत पहले से मनाई जा रही है। जैसे जैमिनी की पूर्व मीमांसा सूत्र, भारत में छह प्रमुख दर्शन प्रमुख छह प्रमुख दर्शन है, जैसे योग, सांख्य दर्शन, उत्तर मीमांसा, वैशेषिक दर्शन। तो इस प्रकार के दर्शन हैं जिसमें से मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन भी है। पूर्व मीमांसा दर्शन में मुख्यतः धर्म की बात की गई है और इसी पूर्व मीमांसा सूत्र में होली का हमें उल्लेख मिलता है कि भारत में होली मनाई जाती है। इसी तरह नारद पुराण और भविष्य पुराण में भी होली को, होली के उत्सव को मनाए जाने का उल्लेख मिलता है। अब ये पुराण क्या होते हैं? पुराणों की रचना वैदिक काल के बहुत बाद में की गई थी और ऐसा माना जाता था कि इनकी रचना मुख्यतः ब्रह्मा जी ने की है। और पुराणों से जानकारी क्या मिलती है? पुराणों से मुख्यतः जो बीत चुका है उसकी जानकारी मिलती है, जो वर्तमान में चल रहा है उसकी जानकारी मिलती है और जो भविष्य में होने वाला है उसका भी उल्लेख हुआ है या उसकी भी जानकारी मिलती है। तो पुराणों से भी हमें होली के प्रमाण मिलते हैं। इसके अतिरिक्त विंध्य क्षेत्र के रामगढ़ अभिलेख में भी होलिकोत्सव का या होलिका उत्सव का जिक्र है। विंध्य क्षेत्र यानी विंध्यन रेंज जो मध्य प्रदेश से होकर गुजरती है, उसी रेंज के पास रामगढ़ में एक पुरातात्विक साक्ष्य अभिलेख मिला है और इस अभिलेख में होली त्यौहार का जिक्र किया गया है। वहीं अगर अंतिम हम बात करें तो अलबरूनी ने जो अपना यात्रा संस्मरण किताबुल हिंद जो लिखा है या तारीख हिंद जिसे लिखा है, उसमें भी होली का जिक्र किया है। ये अलबरूनी कौन था? अलबरूनी 1018-1019 के आसपास महमूद गजनवी के साथ भारत आया था और इसने किया क्या था? महमूद गजनवी के साथ ये भारत आया, ये कुछ दिन रुका, इसने भारत को समझा, उसके बाद इसने किताब लिखी, उस किताब का नाम था तारीख़ हिंद या किताबुल हिंद। और इसी यात्रा वृत्तांत या संस्मरण में उसने होली, होलिका उत्सव या होली के त्यौहार मनाए जाने का उल्लेख किया है कि भारत में बहुत ही उत्साह के साथ होली का त्यौहार मनाया जाता था। नेक्स्ट स्लाइड लें। अब अगर हम बात करें होली की बात हो और मुगल कालीन होली की बात ना हो तो ऐसा संभव नहीं है। तो आपको पता होगा कि भारत में 1526 ईस्वी में बाबर ने आक्रमण किया था और सल्तनत काल के अंतिम शासक इब्राहिम लोदी को पानीपत के प्रथम युद्ध में पराजित किया और भारत में मुगल वंश की नींव रखी 1526 में। <coughs> लेकिन बाबर बहुत ज़्यादा दिन तक जीवित नहीं रह सका, 26 में आया था और 30 में उसकी मृत्यु हो गई। लेकिन बाबर ने अपने पुत्र जिसका नाम हुमायूं था उसको ये संदेश दिया था या अपनी अंतिम जो कुछ होता है सीख देता है जीवन की, पिता अपने पुत्र को वो दी थी और कहा था कि हिंदू जो जनता है उसका थोड़ा ख्याल रखना क्योंकि बहुसंख्यक है। इसलिए हुमायूं, हुमायूं के बाद उनके बेटे अकबर, अकबर के बाद उनके बेटे जहांगीर, जहांगीर के बाद जहांगीर के बेटे शाहजहां और अंतिम मुगल सम्राट, ये शाहजहां के बेटे नहीं हैं, अंतिम मुगल सम्राट हैं बहादुर शाह जफर। ये ऐसे शासक थे जो होली आने के बहुत पहले से अपने राज्य में होली की तैयारियां शुरू करवा देते थे। तो चलिए करते हैं विस्तार से चर्चा। अगर हम अकबर की बात करें तो अकबर के काल में होली का विशेष महत्व था। क्यों? क्योंकि अकबर के दरबार में सोने चांदी के बड़े बड़े बर्तनों में टेसू के रंग, टेसू ये नामक एक फूल होता है लाल रंग का, आपने देखा होगा, उसके उसके द्वारा प्राकृतिक रंगों का निर्माण किया जाता था और उन प्राकृतिक रंगों से अकबर स्वयं, बादशाह स्वयं अपनी बेगम और हरम की स्त्रियों के साथ रंग खेलता था। हरम क्या होता है? हरम एक ऐसा किला होता था या ऐसा भवन होता था जहाँ पर स्त्रियाँ रहती थी, वहाँ पर सिर्फ बादशाह जाता था और अन्य किसी भी पुरुष के जाने पर प्रतिबंध लगा होता था। तो पहले रंग खेलता था बादशाह, उसके बाद शाम को फिर होली मिलन समारोह प्रारंभ हो जाता था। लोग एक दूसरे से मिलने आते थे, पान, इलायची, मिठाइयाँ खाई जाती थी, साथ ही साथ कवि सम्मेलन, मुशायरे, कई प्रकार के नाच गाने के प्रोग्राम आयोजित किए जाते थे। इसी तरह अगर हम देखें जहांगीर, जो कि अकबर का पुत्र था, इसके काल में महफिल ए होली का आयोजन होता था। अब ये महफिल ए, महफिल ए होली क्या है? जहांगीर जो अकबर का पुत्र था, इसने देखा कि इसका जो पिता था अकबर था, वो बहुत ही धार्मिक सहिष्णु व्यक्ति था, सभी धर्मों का सम्मान करने वाला था। तो पिता की छाप पुत्र पर अवश्य पड़ती है। इसी क्रम में जहांगीर ने महफिल होली का आयोजन करवाना प्रारंभ किया। ये महफिल होली के तहत क्या होता था कि राज्य की प्रजा जो थी वो इस प्रोग्राम के दौरान, महफिल होली के दौरान बादशाह पर रंग डाल सकती थी। इसी तरह अगर हम जहांगीर के पुत्र शाहजहां की बात करें तो शाहजहां इसी होली को ईद गुलाबी नाम से सेलिब्रेट करता था या मनवाता था अपने राज्य में। अब अगर हम बहादुर शाह जफर की बात करें तो बहादुर शाह इनको द्वितीय भी कहते हैं और बहादुर शाह मुगल साम्राज्य के अंतिम शासक थे। क्यों? क्योंकि इन्हीं के काल में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हो गया था और अंग्रेजों ने इनको निर्वासित करके म्यांमार भेज दिया था, जहां पर अठारह सौ बासठ ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई थी। तो बहादुर शाह जो थे, ये इनका पेन नेम था। पेन नेम का मतलब कि कविताएं जो ये उर्दू में लिखते थे, ये उर्दू के बड़े अच्छे कवि थे, वो जफर नाम से लिखते थे। तो बहादुर शाह जफर चूंकि बहुत अच्छे कवि थे उर्दू के, तो इन्होंने होली से संबंधित बहुत सारी काव्य रचनाएं लिखी हैं। अब यहाँ पर एक बात समझना बहुत ज़रूरी है, जिन लोगों को ये लगता है कि होली सिर्फ हिंदुओं का त्यौहार है, वो सरासर गलत है। क्यों? क्योंकि मैं मुगल काल में क्रमशः मैं बता रहा हूँ कि ये सारे जो बादशाह थे ये खुद ही होली को मनाते थे, सेलिब्रेट करते थे। दूसरी चीज़, आपने अमीर खुसरो जी का नाम सुना होगा, आपने बहादुर शाह जफर का नाम यहीं पर देखा है, आपने प्रसिद्ध सूफी संत निज़ामुद्दीन औलिया का नाम सुना होगा। इन सबने होली पर मुस्लिम संप्रदाय के ये लोग फॉलोअर थे, लेकिन इन्होंने होली पर ठीक-ठाक रचनाएं लिखी हैं और ये खुद ही होली मनाते थे। तो ये कहना कि होली सिर्फ हिंदुओं का त्यौहार है शायद उचित नहीं है। हम देखते हैं कि हमारे ही मध्यकाल में मुस्लिम संप्रदाय के लोग भी होली को सेलिब्रेट करते थे। तो चलिए अच्छा, यहाँ पर एक मेले का आयोजन भी होता था। मेले का जिक्र करना भी बड़ा ज़रूरी है। लाल किले के पीछे यमुना नदी बहती है और यमुना नदी के बगल में एक आम का बगीचा हुआ करता था। तो ऐसा माना जाता है कि मुग़ल काल के दौरान इस आम के बगीचे में होली के दौरान होली में मेला लगता था, ताकि लोग मेले के सैर सपाटा कर सके, अपनी ज़रूरत की चीज़ों को खरीद कर सकें और उत्सव के रूप में मेले का आयोजन होता था ताकि लोग उसको एंजॉय कर सकें। इसी मुग़ल काल में हम देखते हैं कि विजयनगर साम्राज्य में भी होली के हमें कुछ चित्र मिलते हैं। चित्रफलक पर, दीवार पर या लकड़ी पर हमको कुछ चित्र मिलते हैं। कैसे? अच्छा, विजयनगर साम्राज्य क्या है? जिस ये विजयनगर साम्राज्य की हम बात कर रहे हैं, तो जब भी आप इंडिया का मैप देखोगे तो अगर हम इंडिया का मैप बनाएं तो यहाँ से कृष्णा नदी निकलती है और कृष्णा की सहायक नदी तुंगभद्रा। तो जो कृष्णा नदी के दक्षिण का क्षेत्र है यही क्या कहलाता है? विजयनगर साम्राज्य कहलाता है। क्या कहलाता है? विजयनगर साम्राज्य कहलाता है। और इसकी स्थापना कब हुई? 1336 ईस्वी में, जब दिल्ली सल्तनत में मोहम्मद बिन तुगलक का शासन था, यानी तुगलक वंश का शासन था और उसका शासक था मोहम्मद बिन तुगलक। उसी समय पर दो भाइयों जिनका नाम था हरिहर और बुक्का, इन्होंने दक्षिण में एक हिंदू साम्राज्य की स्थापना की, जिसे हम किस नाम से जानते हैं? विजयनगर साम्राज्य के नाम से जानते हैं। तो इस विजयनगर साम्राज्य में भी सोलहवीं शताब्दी के कुछ चित्र हमें ऐसे मिलते हैं जिसमें होली के चित्र मिले हुए हैं, जैसे राज, जो राजकुमार राजकुमारियाँ, दास दासी और जो राजा या रानी सब आपस में होली खेलते हुए दिखाए गए हैं। इसी तरह महाराष्ट्र का अहमदनगर है जो बहमनी साम्राज्य का हिस्सा था। बहमनी साम्राज्य का हिस्सा क्या मतलब? इसके दक्षिण में एक राज्य होता था, इसको बोलते थे क्या? बहमनी साम्राज्य। विजयनगर के दक्षिण में, सॉरी, विजयनगर साम्राज्य के उत्तर में एक साम्राज्य था और इसको बोलते थे बहमनी साम्राज्य। इसकी स्थापना हसन गंगू नाम के व्यक्ति ने की थी। जब उसने देखा कि दिल्ली कमज़ोर हो रहा है तो उसने बहमनी साम्राज्य की स्थापना कर दी। और इसी बहमनी साम्राज्य का कमज़ोर होने के बाद जब विघटन हुआ तो एक उसमें से क्षेत्र बना, जिला बना अहमदनगर। और इसी अहमदनगर में भी सोलहवीं शताब्दी के कुछ हमें ऐसे चित्र मिलते हैं जिनसे हमें क्या पता चलता है, जिनसे हमें ये पता चलता है कि होली यहाँ पर भी मनाई जाती थी। और ऐसे चित्र हमें मिले जिससे पता चलता है कि होली तत्कालीन समाज में भी विशेष महत्व रखती थी।
मध्यकालीन भारतीय मंदिरों में भी होली के पर्याप्त साक्ष्य मिलते हैं। क्यों? क्योंकि इन मंदिरों में भित्ति चित्र मिले। भित्ति चित्र किसको बोलते हैं? ऐसे चित्र जो दीवार पर बनाए जाते हैं उन्हें हम बोलते हैं भित्ति चित्र। तो मध्यकालीन जो भी मंदिर थे उनकी दीवारों पर पर्याप्त मात्रा में होली खेलने के चित्र मिले हैं, जो इस बात को इंगित करते हैं कि न केवल प्राचीन काल में, पीछे हम देख चुके पुराणों के माध्यम से कि प्राचीन काल में तो होली का महत्व था ही, बल्कि मध्यकाल में भी होली का विशेष महत्व था। तो ये हमने समझ लिया मध्यकालीन होली के बारे में। अब नेक्स्ट स्लाइड लें तो स्वरूप और उद्देश्य। स्वरूप का मतलब हुआ कि क्या होली उसी रूप में आज भी मनाई जा रही है जिस रूप में प्राचीन काल या मध्यकाल में मनाई जाती थी। उसके बाद उद्देश्य का मतलब हुआ कि मनाए जाने का उद्देश्य क्या है, क्या अभी भी उसी उद्देश्य से मनाई जाती है जिस उद्देश्य से पहले मनाई जाती थी, या उद्देश्य में परिवर्तन होता रहा है। तो अगर हम प्राचीन काल की बात करें, हम अगर प्राचीन काल की बात करें तो प्राचीन काल में जो होली मनाई जाती थी वो मुख्यतः बहुत समय पहले, यानी प्राचीन काल में जब होली मनाई जाती थी तो वो मुख्यतः विवाहित महिलाओं द्वारा अपने परिवार की सुख समृद्धि के लिए मनाई जाती थी और इस दिन वो पूरे चंद्र की या पूर्ण चंद्र की पूजा करती थी। जब वैदिक काल में हम देखते हैं कि जो होली का त्यौहार जो था ये नवात्रैष्टि नाम से मनाया जाता था, इसको बोलते थे नवात्रैष्ट यज्ञ। और इस यज्ञ में क्या होता था कि इस समय आप देखते हैं कि खेतों में गेहूं की बालियां आ गई हैं, यानी उन्हीं अधपके अनाजों को यज्ञ में डाला जाता था और फिर प्रसाद का वितरण किया जाता था। तो ये हमें पता चला। उसके बाद हम देखते हैं कि भारतीय ज्योतिष के अनुसार होली के बाद से चैत्र मास का प्रारंभ हो जाता है। तो इसे क्या होता है, इसे किस रूप में मनाया जाता था? इसे नौ संवत या नौ वर्ष के रूप में भी मनाया जाता था। और इसे भी बोलते हैं मनवादिति, मनवादितिथि। मतलब इसके अनुसार एक इसका यह भी मतलब था कि भारत में या जो भारत में प्रथम पुरुष जिनको माना जाता है वो मनु को माना जाता है, और ऐसा माना जाता है कि मनु का जन्म इसी दिन हुआ था, इसलिए इसे मनवादितिथि भी कहते हैं। तो ये हमने समझा कि स्वरूप और उद्देश्य जो समय के साथ परिवर्तनशील रहे हैं वो क्या थे। अब अगर हम नेक्स्ट स्लाइड लें कि सार्वजनिक होली मिलन क्या है, तो जैसे आपको पता होगा कि आज संडे है और आज होली है, ठीक है। होली की आप ज़्यादातर छुट्टियां आज के दिन होती हैं और मुख्यतः जो होलिका दहन होगा वो आज रात में होगा। तो ऐसा माना जाता है कि जो सार्वजनिक होली मिलन है ये कब होता है, इसका मतलब समझिए। एक मिनट, अब देखिए, सबसे पहली बात है कि होली जैसे आज है तो आज होली मनाई जाएगी, होली का दहन होगा, और कल क्या होगा, कल रंग खेला जाएगा, रंग खेला जाएगा और फिर शाम को मिला भेटी, जिसे हम बोलते हैं सामान्य लैंग्वेज में मिला भेटी होगी, भेटी होगी। मिला भेटी मतलब लोग एक दूसरे के घर जाकर एक दूसरे से मिलते हैं। तो क्या होता है, अब इसको क्या बोलते हैं, जो ये सारा प्रोग्राम है अगले दिन का, जो कल हम लोग प्रोग्राम करेंगे, होली खेलेंगे, उसके बाद रंग खेलेंगे, उसके बाद नहाएंगे, उसके बाद दूसरों के घर जाएंगे, क्या होकर, तैयार होकर, तो उसको बोलते हैं धूल वंदन। धूल वंदन। अब ये धूल वंदन क्या होता है, होलिका दहन होगा, कल हम लोग रंग खेलेंगे, दोपहर तक नहाएंगे, उसके बाद नए वस्त्र धारण करके सबसे मिलने जाएंगे। तो जो कल का पूरा प्रोसेस होता है उसको बोलते हैं धूल वंदन। और दूसरों के घर में जब हम जाते हैं तो चूंकि होली में क्या होता है कि मिठाइयों का विशेष महत्व है, तो इसी मिठाइयों में लोग जब आप दूसरों के घर जाएंगे तो सभी लोग एक दूसरे को जो भी मिला बेटी करने आते हैं उनको मिठाइयाँ देते हैं। और इन मिठाइयों में गुझिया का विशेष महत्व है। किसका महत्व है? गुझिया का। और ये बहुत प्राचीन काल से गुझिया का महत्व लगभग चला आ रहा है और आज तक बना हुआ है कि होली में प्रत्येक घर में आपको गुझिया का महत्व दिखेगा। क्यों? क्योंकि जैसे आप जाओगे तो वहाँ पर प्लेट में आपके सामने क्या आएंगी? गुझिया आएंगी। तो ये हमने समझा कि होली मिलन क्या है, धूलवंदन क्या है। धूलवंदन का मतलब कि होलिका दहन के नेक्स्ट दिन, जिस दिन होली होती है, उसके अगले दिन जो रंग खेला जाता है, उसके बाद नहा धोकर दूसरे के घर पे हम मिला भेटी करने जाते हैं, नए वस्त्र धारण करके, उसे ही धूलवंदन बोलते हैं। लास्ट स्लाइड लेते हैं, भौगोलिक विषमता। अभी इस टॉपिक को समझने के लिए गहरी सोच ये रखिएगा कि ज़रूरी नहीं है कि भारत में उसी तीव्रता से होली मनाई जाती हो हर क्षेत्र में जिस तीव्रता से आप मनाते हैं, ठीक है ना। तो याद रखिएगा कि ज़रूरी नहीं है कि उस तीव्रता से मनाई जाए जिस तीव्रता से आप मनाते हैं। इसीलिए भारत में, उत्तर भारत में होली बहुत ही विशेष उल्लास के साथ मनाई जाती है। किसकी तुलना में? दक्षिण भारत की तुलना में। दक्षिण भारत की में होली का इतना विशेष महत्व नहीं है जितना उत्तर भारत में है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, इसी होली में हम देखते हैं कि कुछ होली ऐसी हैं जो थोड़ा अलग ढंग से मनाई जाती हैं या विशेष तरीके से मनाई जाती है। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, करीबन आठ दस ऐसी होलियां हैं देश भर में जो अलग तरीके से मनाई जाती हैं। लेकिन हम इसमें से एक आधे को डिस्कस कर लेते हैं। पहली तो आपने सुना होगा कि ब्रज की लठमार होली। बरसाने में एक लठमार होली होती है मथुरा में। कैसी होली होती है? पुरुष स्त्री को रंग लगाता है और फिर स्त्री क्या करेगी, पुरुष को रंग लगाने पर लाठी से मारती है, डंडे से मारती है और इसे बोलते हैं ब्रज बरसाने या मथुरा की लठमार होली। इसी तरह हरियाणा के धुलेंडी की होली बहुत प्रसिद्ध है, जिसमें होली के दिन क्या होता है कि भाभियों द्वारा अपने देवर को परेशान किया जाता है। मतलब खुद, मतलब ये एक इसको सेलिब्रेट करने का एक तरीका ही है। परेशान करने का मतलब ये नहीं कि कुछ ऐसा परेशान करने लगे वो परेशान हो जाए, मजाक के द्वारा परेशान किया जाता है, तो ये भी एक तरीका है। तो यहाँ पर हमको ये समझना है कि भारत में होली जो मनाई जाती है, पहले तो हमने देखा क्या है, उसके बाद हमने देखा क्यों मनाई जाती है। तो कई पौराणिक कथाएँ हैं, जिसमें से सबसे प्रसिद्ध पौराणिक कथा या अधिकतर लोगों द्वारा माने जाने वाली पौराणिक कथा भक्त प्रहलाद वाली कथा है। इसी तरह हम देखते हैं कि इसी होली में क्षेत्रीय विषमता भी मिलती है। कैसे? आप देखेंगे कि दक्षिण भारत में इसकी इंटेंसिटी या तीव्रता या इसका महत्व उत्तर भारत की तुलना में कम है। उसके अतिरिक्त ब्रज की जो लठमार होली और हरियाणा की धुलेंडी और ऐसी बहुत सारी छोटे स्तर पर मनाए जाने वाली होलियाँ हैं जो बाकी देश में मनाई जाने वाले त्यौहार से कुछ अलग प्रकृति लिए हुए हैं। तो ये हमने पूरा डिस्कस किया कि होली क्या है। अभी फिर से देख लेते हैं हम क्या-क्या देख चुके हैं। हमने आज क्या देखा, पहले तो होली क्या है, उसके बाद होली क्यों मनाई जाती है, तीसरी बात इसके स्रोत क्या हैं, और मुगल कालीन होली क्या होती है। हमने देखा कि मुगल काल में विशेष महत्व था। प्रारंभ मतलब वही होता है कि बसंत ऋतु से, ये प्रारंभ को मैंने यहीं पर डिस्कस कर दिया क्या मैं कि बसंत ऋतु से प्रारंभ हो जाता है और बसंत पंचमी से, जिसमें पहली बार गुलाल उड़ाया जाता है। फिर हमने देखा स्वरूप और उद्देश्य क्या है और समय के साथ इसमें कैसे परिवर्तन आया। फिर हमने देखा कि भौगोलिक भिन्नता क्या है। और एक चीज़ और जान लीजिए, यहाँ पर एक चीज़ देख लीजिए कि होली की साहित्य में और संगीत में विशेष चर्चा हुई है। जैसे अगर हम साहित्य की बात करें तो चाहे आप रीतिकाल की बात कर लीजिए, मध्यकाल की बात कर लीजिए, आधुनिक काल की बात कर लीजिए, साहित्य में बोला जाता है कि सूरदास जी ने, जो कि भक्त काल के कवि थे, उन्होंने होली के संदर्भ में विशेष पद लिखे हैं और कई सारे पद लिखे। ऐसे ही बहुत कवियों ने लिखे, चाहे वो कबीर हों, रसखान हो, मीरा हो। अगर आधुनिक कवियों में आप बात करो तो आपको प्रेमचंद जी मिलेंगे, तो उन्होंने कहानियाँ लिखी होली से संदर्भ में। इसी तरह अगर संगीत में होली देखें तो हम देखते हैं गांव में होली के संदर्भ में कई क्षेत्रीय गीत मिलते हैं। इसी तरह हम देखते हैं कि जो भारतीय सिनेमा है उसमें होली को विशेष महत्व दिया गया है और होली से संबंधित बहुत सारे गीत हैं। एक गीत का एग्जाम्पल अमिताभ बच्चन जी का रंग बरसे भीगे चुनर वाली, तो इस टाइप के कई गीत हैं। तो ये पूरा हमने टॉपिक कवर कर लिया है होली, और उम्मीद करूँगा कि आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा होगा कि ये त्यौहार क्यों मनाया जाता है, इसको समझना क्यों समझना एग्ज़ाम के लिए तो खैर ये पार्ट है ही है, कल्चर या संस्कृति जो पेपर होता है उसके लेकिन एग्ज़ाम की दृष्टि से अगर हम इसको देख रहे हैं तो हम इसके दायरे को छोटा कर रहे हैं। ये हमारे कल्चर का भाग है और अपनी संस्कृति की रक्षा करना भारत के संविधान के फंडामेंटल ड्यूटीज़ और या हम कह सकते हैं मूल कर्तव्य में दिया गया है कि प्रत्येक नागरिक अपनी संस्कृति की रक्षा करेगा। तो इस संस्कृति की रक्षा कैसे होती है कि बड़ों द्वारा इसको अपने छोटों को स्थानांतरित किया जाता है, फिर जो वो किसी आगे आने वाले को स्थानांतरित करते हैं। ये प्रक्रिया नदी के जल की तरह चलनी चाहिए। इसीलिए ये वीडियो बनाने का उद्देश्य यही था कि मैं इस कल्चर को, जो हमारी संस्कृति है, अपने से छोटों को दे सकूं, जो बहुत शायद इतनी बहुत लोग किताबों से जुड़ाव नहीं रखते हैं या इतने व्यापक स्तर पर देखने का प्रयास नहीं करेंगे। तो ये 20-25 मिनट की वीडियो आपको अपने त्यौहार, अपने संस्कृति के बारे में व्यापक ज्ञान देकर जाएगी। तो उम्मीद है हमारा ये प्रयास अच्छा लगा होगा, क्योंकि आज होली है भी और होली के दिन ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो अगर अच्छा लगा हो तो अपने घर के बच्चों को सबको दिखाइए ये वीडियो, और अगर और बहुत ज़्यादा अच्छी लग गई हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को खुद भी सब्सक्राइब करिए। और अंतिम रूप से विदा लेते हुए फिर मैं कह रहा हूँ, आपको और आपके पूरे परिवार को मेरी तरफ से होली की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।